Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं अमृता और आप सभी देख रहे हैं टारगेट एट वन। फ्रेंड्स, आज हम एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं आप सभी के सामने, जो है कि टी ए टी यानी कि thematic appreciattion test, जिसे आप विषय आत्मबोधन परीक्षण के नाम से जानते हैं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे इस विषय के प्रतिपादक के बारे में, साथ ही साथ ये परीक्षण किस आयु वर्ग के बच्चों या फिर बड़ों के ऊपर अप्लाई किया जाता था, साथ ही साथ किस तरीके से इस परीक्षण को अप्लाई किया जाता था, परफॉर्म किया जाता था अलग-अलग व्यक्तियों के ऊपर, और फाइनली हम जानेंगे कि इस परीक्षण का एनालिसिस यानी कि रीडिंग या फिर रिजल्ट किस तरीके से निकाला जाता था। ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है जो भी बच्चे UP TET, C TET, D triple S B, N V S, K V S या फिर बी एड या फिर डी एल एड के स्टूडेंट्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं हम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। तो ये जो परीक्षण यानी कि thematic appreciattion test, जिसे आप विषय आत्मबोधन परीक्षण के नाम से जानते हैं, इसका प्रतिपादन 1935 में हार्वर्ड विश्व विश्वविद्यालय में अमेरिका में किया गया था और इसके प्रतिपादक थे मूरे। तो सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए कि ये जो आपका टेस्ट है टी ए टी, इसके प्रतिपादक का नाम क्या था, तो वो थे मूरे, और 1935 में इन्होंने ये टेस्ट यानी कि परीक्षण दिया था। अच्छा, अब 1938 में क्या हुआ कि इस टेस्ट में कुछ कमियां देखी गई, तो फिर इन्होंने अपने जो पार्टनर थे मॉर्गन, उनके साथ में मिलकर इस परीक्षण का संशोधन किया और इसके बाद एक नया टेस्ट निकल कर आया जिसमें कि पुरानी खामियां थी, जो त्रुटियां थी, वो हटा दी गई थी। तो अगर आपसे कहा जाए कि ये टेस्ट किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था, संशोधित, तो वहाँ पर आपको बताना है मॉर्गन और मूरे, ठीक है ना। अच्छा, ये जो परीक्षण है आपके, इसके कई सारे उपनाम भी हैं। तो पहला जो उपनाम है वो तो आप जानते हैं thematic appreciattion test यानी कि विषय आत्मबोधन परीक्षण, जो उसका मुख्य नाम है। उपनाम की बात करी जाए तो इसे प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण के नाम से भी जानते हैं, साथ ही साथ कथा प्रसंग प्रशिक्षण के नाम से भी जाना जाता है। तो जनरली एक टेस्ट है thematic appreciattion test, नाम से ही क्लियर है थीम। थीम मीन्स होता है विषय। जब भी आप कोई काम करने जाते हैं, किसी क्रिया में आप संलग्न होते हैं, तो उस क्रिया का एक विषय होता है। जैसे अगर आप खाना बनाने जा रहे हैं तो आपकी थीम है कुकिंग, ठीक है ना। अगर आप योगा करने जा रहे हैं तो आपकी थीम होगी फिट, या फिर और भी कई सारी चीज़ें। आप जो भी कार्य करते हैं, जो भी टास्क परफॉर्म करते हैं, तो उसके पीछे एक विषय या फिर एक उद्देश्य छुपा होता है, and that is called theme. जैसे अगर आप कहीं पार्टीज़ में जाते हैं तो वहाँ की थीम होती है रेड, तो सब लोग रेड कलर की ड्रेस वहाँ पर पहनकर जाते हैं। तो यही आपका thematic appreciattion test. आगे बढ़ चलते हैं गाइज, अब बात करते हैं कि ये जो परीक्षण है thematic appreciattion test, इसमें कार्डों की संख्या कितनी थी।
गाइस, ये जो आपका परीक्षण है इसमें प्रयुक्त कार्डों की संख्या थी कुल तीस, यानी कि इस परीक्षण में कुल तीस कार्ड जो थे वो विषय को यानी सब्जेक्ट को या फिर जो व्यक्ति था जिसका व्यक्तित्व चेक करना था उसके उसको दिखाए जाते थे, जिनमें कुल जो तीस कार्ड थे उनकी उनकी जो संख्या थी वो तीस थी, प्लस एक खाली कार्ड दिया जाता था। इस खाली कार्ड में उन्हें उस तीस जो कार्ड दिए जाते थे उसकी रीडिंग लिखनी होती थी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कुल कार्डों की संख्या कितनी थी तो तीस तो इकतीस थी। अगर आपसे पूछा जाए कि चित्र बने हुए या फिर जिन पर परीक्षण किया जा रहा था उन कार्डों की संख्या कितनी थी तो वो थी तीस, ठीक है ना। अच्छा, एक जो खाली कार्ड दिया जाता था उस पर कहानी लिखने के लिए कहा जाता था, तो जो भी विषय था, जो भी सब्जेक्ट था जिसके ऊपर परीक्षण हमें करना था उसको खाली कार्ड दे दिया जाता था और तीस जो थे कार्ड वो उसे दिखाए जाते थे। और इन तीस कार्डों के ऊपर क्या बना रहता था उसके बारे में हम बात करते हैं। तो गाइस, ये जो तीस कार्ड थे उसमें से कुल तीस कार्डों को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया था। जो दस कार्ड थे पहले उसमें पुरुषों से संबंधित चित्र हुआ करते थे और जो दस कार्ड थे उसमें स्त्रियों से संबंधित चित्र हुआ करते थे, और जो दस अलग बचे थे उनमें ऐसे चित्र होते थे जिनमें दोनों बने हुए थे। तो आपको समझना है कि ये जो तीस कार्ड हैं इस टेस्ट में, टी ए टी में, उसमें दस कार्डों में पुरुष, दस कार्डों में स्त्रियां और दस कार्डों में वो दोनों बने होते थे, यानी कि स्त्री और पुरुष दोनों। और इन्हीं कार्डों पे जो सिचुएशन जो भी बना हुआ होता था, चित्र उकेरा गया था, और इन्हीं चित्र के माध्यम से जो सब्जेक्ट था यानी जो विषय था उसको अपनी रीडिंग्स लिखनी थी, यानी अपनी उस उस तीस कार्डों के ऊपर जो अलग अलग सिचुएशंस बनी हुई थी उसको देखकर उस व्यक्ति के मन में किस तरीके के विचार आ रहे हैं, क्या कहानियाँ आ रही हैं, क्या सोच आ रही है, वो उसे उस खाली कार्ड के ऊपर लिखना था। तो ये था आपका, ये थे आपके कार्डों की संख्या और आपके परीक्षण का स्वरूप। आगे बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं गाइज आयु के बारे में कि ये जो आपका परीक्षण है टी ए टी वो किस आयु वर्ग के ऊपर प्रयोग किया जाता था। तो ये जो परीक्षण है कई बार व्यक्तिगत भी होता था और कई बार सामूहिक, दोनों रूपों में प्रयोग किया जा सकता था। पर जनरली ये जो परीक्षण था वो चौदह वर्ष की आयु के अधिक बालकों के लिए या फिर बालिकाओं के लिए प्रयोग होता था। यानी ये टेस्ट आप परीक्षण एक इंसान के ऊपर भी ये परीक्षण कर सकते थे, ग्रुप मेंबर्स के ऊपर भी ये परीक्षण किया जा सकता था। पर बेसिकली ये जो टेस्ट था टी ए टी ये चौदह वर्ष से अधिक आयु वाले बालक और बालिकाओं के लिए उपयोगी होता था। अब बात करते हैं इस परीक्षण के स्वरूप के बारे में। तो ये जो परीक्षण था गाइस, ये किस तरीके से परफॉर्म किया जाता था उसके बारे में हम बात करते हैं। इस परीक्षण में जो व्यक्ति था जिसका हमें व्यक्तित्व का परीक्षण करना था, उस व्यक्ति को चित्र दिखाया जाता था जो अलग-अलग कार्ड्स थे हमारे तीस, जिनमें दस के ऊपर पुरुष, दस के ऊपर स्त्रियां और दस के ऊपर दोनों बने थे, वो सारे कार्ड दिखाए जाते थे एक एक करके। और उसके उपरांत उनसे कहा जाता था कि इन जो उनको सिचुएशन दिखाई गई है कार्ड्स में, उनको उस कार्ड के जो खाली कार्ड था उसके ऊपर कहानी लिखें।
तो इस विधि में बालक बालिकाओं को विभिन्न कार्ड दिखाकर कहा जाता था कि कहानी या फिर कथनांक लिखें। अब ये जो कार्ड था उस पर जो चित्र बने थे वो अस्पष्ट थे, यानी कि पूरे क्लियर नहीं थे कि क्या हो रहा है उसमें। ये जो जो मेंटालिटी थी जो बच्चे की या जो बच्चे की जो सोच है वो उसको उस कार्ड से निकालनी थी। उसमें ऑलरेडी कुछ मेंशन नहीं था, बच्चे को वहाँ पे अपना जो सोच थी वो बताना था, अपना ओपिनियन बताना था, अपना व्यू बताना था। आगे बढ़ चलते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम इस जो ये परीक्षण था उसमें किन किन चीज़ों को विशेष तौर से आपको एग्ज़ाम के नज़रिए से देखना है। तो चलिए उस पर बात कर लेते हैं। ये जो परीक्षण था उसके अंतर्गत व्यक्ति अपने खुद की आवश्यकताओं, यानी कि अगर आप देखें कि किस बेसिस पे इंसान अपनी रीडिंग्स देता था, तो उस पर बात करी जाए तो अगर बच्चा एक एक कार्ड देखे और कार्ड के ऊपर अलग अलग जो चित्र थे उनको देखे तो बच्चा उसमें क्या शो करेगा, क्या दिखाएगा, जो खाली कार्ड था उस पर बच्चा क्या लिखेगा, तो उसमें बच्चा मेंशन करेगा अपनी आवश्यकताओं के बारे में, उद्देश्यों के बारे में, भावनाओं के बारे में, कठिनाइयों के बारे में, समस्याओं, संघर्षों और निराशाओं के बारे में। यानी बच्चा, बच्चे की जिस तरीके की मेंटालिटी होगी, सोच होगी, उसका जैसा ओपिनियन होगा, व्यू होगा, वो उस चित्र की सहायता से उस खाली कार्ड पर लिखेगा। क्योंकि कहा जाता है ना कि जिसकी जैसी सोच होती है उसको सा, सामने वाली चीज़ बिल्कुल वैसे ही दिखाई पड़ती है, ठीक है ना। नेक्स्ट है, इस परीक्षण का क्रियान्वयन दो सत्रों में होता था, यानी पहले जो दस कार्ड थे और जो दूसरे सत्र के अंतिम दस कार्ड होते थे उसका आधार बनाकर कहानी लिखने को कहा जाता था बच्चे को। यानी कि बच्चा सारे कार्ड देखकर एक सिचुएशन बनाता था अपने दिमाग में। जैसे कि एक कार्ड में ले लिया जाता था कि कोई इंसान हाथ में मटका पकड़े हुए है, दूसरे में उसने देखा कि वो मटका टूटा हुआ है, तीसरे में उसने देखा कि उसने फूल पकड़ा हुआ है। तो इस तरीके से कई सारे कार्ड्स थे जो बच्चे को दिखाए जाते थे और बच्चा उसके आधार पे अपनी रीडिंग्स देता था। नेक्स्ट है, मूरे के अनुसार दोनों सत्रों में कम से कम 24 घंटे का अंतर होना चाहिए। यानी बच्चे को 10 कार्ड अगर एक घंटे में दिखाया गया था तो उसके 24 घंटे बाद, यानी कि एक दिन बाद बच्चे को दूसरा 10 कार्ड दिखाया जाता था। ऐसा इसलिए किया जाता था गाइस ताकि जो 10 पुराने कार्ड थे उनका जो असर है, जो बच्चे की नई दिनचर्या पर असर ना पड़े और बच्चा जो दस नए कार्ड देख रहा है उससे वो अपनी सोच को, जो प्रीवियस उसका एक्सपीरियंस था कार्ड्स को लेकर, उसका असर ना पड़े, वो अपनी नई सोच को जन्म दे नए दस कार्डों के साथ में। नेक्स्ट है, सभी कार्डों के आधार पर कहानी लेखन का कार्य समाप्त होने पर साक्षात्कार किया जाता था। यानी कि जब बच्चा कहानी लिख लेता था खाली कार्ड्स के ऊपर, उसके बाद उससे इंटरव्यू लिया जाता था और जिसका उद्देश्य होता था ये जानना कि कहानी लिखने के पीछे जो व्यक्ति था या जो बच्चा था उसकी कल्पना शक्ति का स्रोत क्या है, मात्र चित्र था या कोई बाहर की घटना भी रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर बच्चे ने देखा कि कार्ड के ऊपर एक आदमी ने अपने हाथ में मटका पकड़ा हुआ है। तो वो ये सोच सकता है कि मेरे पापा मार्केट गए थे, वहाँ से उन्होंने मटका लाया, फिर उसके बाद मटके के अंदर पानी भरा गया, उससे पानी ठंडा था। तो इस टाइप के एक्सपीरियंसेस बच्चा कहीं ऐसा है कि चित्र देखकर वो बच्चा अपने एक्सपीरियंसेस लेकर आ रहा है या फिर कहीं बाहर से उसे वो सब सोच आ रही है जो उसने अपने कार्ड पे लिखा है। तो ये सारी चीज़ें थी इम्पॉर्टेंट इस टेस्ट के, इस टेस्ट को लेकर। आगे बढ़ चलते हैं। अब गाइस बात करते हैं कि एनालिसिस, यानी कि जो भी बच्चे ने या फिर जो सब्जेक्ट था उसने जो अपनी रीडिंग दी थी उसका बेस क्या था, यानी कि किस तरीके से आप रीडिंग निकालेंगे, रिजल्ट निकालेंगे कि बच्चे का व्यक्तित्व कैसा है। तो उसके लिए कई सारे पॉइंट्स थे जो मूरे ने बताए थे। तो मूरे के अनुसार इस परीक्षण का विश्लेषण यानी कि एनालिसिस कुछ प्रसंगों के बेसिस पे किया जाता था। पहला था हीरो यानी कि नायक। प्रत्येक कहानी में नायक या नायिका का पता लगाया जाता था, यानी बच्चे ने अगर जो कहानी लिखी थी उसका हीरो कौन था, उसका जो रोल मॉडल था वो था कौन, ठीक है ना। ऐसा समझा था, जाता था कि व्यक्ति इस नायक या नायिका के साथ आत्मीकरण स्थापित करता है, यानी उसे लगता था कि इस नायक जो कहानी में जो हीरो है वो कहीं वो खुद तो नहीं, और अपने व्यक्तित्व के जो शील गुण हैं उसमें विशेषकर अपनी जो महत्वपूर्ण आवश्यकताएं हैं उनको वो दिखाता था, ठीक है ना। नेक्स्ट है आवश्यकताएं। जो दूसरा प्रसंग था जिसके बेसिस पे एनालिसिस की जाती थी वो था नीड, यानी कि प्रत्येक कहानी में नायक और नायिका की मुख्य आवश्यकताएं क्या-क्या थी इसका पता लगाया जाता था। और मूरे के अनुसार टी ए टी परीक्षण के द्वारा मानव की 28 आवश्यकताओं का मापन किया जाता था, जिनमें प्रमुख थी उपलब्धि आवश्यकता, संबंधन आवश्यकता और प्रभुत्व आवश्यकता। नेक्स्ट पे आगे बढ़ चलते हैं। जो नेक्स्ट उनका था थर्ड, थर्ड था प्रेस। प्रेस मीन्स होता था शक्ति या बल या फोर्समेंट, इन्फोर्समेंट, इन्फोर्समेंट भी उसे कहा जा सकता है। तो इससे तात्पर्य इसका अर्थ ये था कि कहानी के उस वातावरण संबंधी बलों से था, यानी कि बच्चा इस कहानी के नायक की आवश्यकताओं को देखकर जो कि पूरी होती हैं या फिर नहीं हो, पूरी हो पाती हैं, उसके अनुसार वो अपनी शक्ति या बल किन चीज़ों पर अधिक बल देता है, अपने यानी जो उसका वातावरण है, यानी जो कार्ड और उसका वातावरण है, दोनों को देखकर बच्चा किन चीज़ों पे कैसा रिएक्शन देता है, इस पे ये बल देता था। जैसे कि आक्रामकता या फिर आक्रमण तथा शारीरिक खतरा, इन सारी चीज़ों पे बच्चा कैसे रीडिंग देता था, ये यहाँ पर कहा जा रहा है। नेक्स्ट है आपका थीमा। थीमा मीन्स होता है प्रत्येक कहानी की थीम या फिर जो विषय थी वो निर्धारित किया जाता था, यानी बच्चे को जो कहानी लिखने को दिया जाता था उसके बाद कहा जाता था कि बच्चे इसका टाइटल दीजिए, ठीक है ना। तो थीमा से तात्पर्य था नायक की आवश्यकता या फिर प्रेस अर्थात जो एनफोर्समेंट थी, बल था, उसका वातावरण संबंधी बल की अंतःक्रिया से उत्पन्न घटना से होता था। थीमा द्वारा, द्वारा व्यक्तित्व में निरंतरता का ज्ञान होता था।
यानी कि अगर बच्चे को कहानी लिखने को दिया गया, उससे कहा कि इसका सब्जेक्ट लिखो, तो बच्चे ने लिखा और उसके उसने ये भी दिखाया कि वातावरण के साथ उसकी अंतःक्रिया करना करने के बाद उसका क्या रिजल्ट आया, यानी उसकी क्या जो सोच है वो आई, वो उसने कार्ड पर लिखा, ठीक है ना। नेक्स्ट है परिणाम यानी कि आउटकम। तो परिणाम से तात्पर्य इस बात से होता है कि कहानी का किस तरीके से समापन किया गया, कहानी का निष्कर्ष या फिर जो रिजल्ट है, जो कंक्लूजन है वो क्या निकला। तो ये कहानी लिखने के बाद जब बच्चे ने तीस कार्ड देखे, दस कार्ड दिखाए गए, फिर दस, फिर चौबीस घंटे के बाद फिर नेक्स्ट दस कार्ड दिखाए गए, तो बच्चे ने जो भी कार्ड के ऊपर लिखा वो अपने वो अपनी उसकी खुद की सोच थी या बाहर की सोच थी, जो भी थी, उसने अपना जो अपना मेंटल लेवल था वो वहाँ पर शो किया, ठीक है ना। तो बेसिकली गाइस टी ए टी जो है वो व्यक्तित्व परीक्षण के लिए इस्तेमाल होता है। सेकेंडली कि आपने कई बार देखा होगा, एक बड़ा सा मुहावरा है कि जाके रही भावना जैसी प्रभु मूरत तिन देखी तैसी, यानी कि जिस बच्चे की जिस टाइप की ओपिनियन होती थी वो उस तरीके से वो स्टोरी वहाँ पर कार्ड्स पे लिखता था। तो ये एक व्यक्तित्व परीक्षण है जो बच्चों के सामने अलग अलग सिचुएशन दी जाती है और बच्चा जब अपना ओपिनियन, अपना व्यू वहाँ पर रखता है तो वो टेस्ट का कंक्लूजन वहाँ पे निकल कर आता है कि बच्चे ने जो बच्चे का व्यक्तित्व है वो कैसा है। तो गाइज ये थी हमारी इंपॉर्टेंट वीडियो टी ए टी यानी कि thematic appreciation test के ऊपर। आई होप आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और फिर भी अगर आपको कोई इस वीडियो से वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम फेस करते हैं आप या कोई चीज़ ऐसी है जो आपको इनअप्रोप्रिएट लगती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे कुछ और इम्पोर्टेंट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.